दुनिया में लगभग ढाई सौ करोड़ रुपयों की धनिया एक्सपोर्ट करने वाली मंडी में कुछ बोरी धनिया खरीदने पर विवाद हो गया। दो व्यापारियों के बीच का विवाद मारपीट तक पहुंच गया। विवाद में चार से पांच लोगों ने मिलकर एक व्यापारी पर हमला कर दिया। लात घूंसों से उसकी मारपीट भी की गई, जिससे वो मारपीट में बुरी तरह से घायल हो गया। पुलिस ने चार लोगों पर मामला दर्ज कर लिया है। कुंभराज के वार्ड छह के रहने वाले दीपक नामदेव ने बताया कि वो कुंभराज मंडी में गल्ला खरीदने एवं बेचने का काम करते हैं। सुबह करीब छह बजे उसने मंडी प्रांगण में एक किसान से चार कट्टे धनिया खरीद लिया और तभी वहां दीपक गोस्वामी आया और उसने खरीदे गए धनिया के भाव बढ़ाकर किसान से खरीदने की बात कहने लगा। दीपक ने कहा कि ये धनिया तो उसने पहले ही खरीद ली है, तुम बीच में आकर क्यों बात कर रहे हो? और इसी बात को लेकर दीपक गोस्वामी गालियां देने लगा। उसने अपने साथ काम करने वाले अपने भाई शेखर गोस्वामी, अनुज शिवहरे और अभिषेक शिवहरे को भी बुला लिया और इस दौरान चारों ने मिलकर दीपक की लात घूंसों से पिटाई कर दी, जिसमें वह बुरी तरह से घायल हो गया। उसके पीठ और सिर में चोटें आई हैं। मौके पर संदीप जैन और राजेंद्र मीना ने बीच बचाव किया है। वहीं दीपक की शिकायत पर पुलिस ने चार लोगों पर मामला दर्ज किया है। चारों पर मारपीट की धाराओं में एफ I R की गई है।
खुल गया खुल गया खुल गया, मारुति इंटीरियर एंड कंसल्टेंट प्रतिष्ठान खुल गया। जी हां, आपके शहर रीवा में Maruti interior and consultant G S one zero eight Ashirwad plaza Dhekaha में खुल गया। हम सिर्फ घर नहीं बनाते, हम बनाते हैं आपके सपनों का घर। Complete furniture, modular kitchen, fall ceiling, wallpaper, three D design की सेवाएं उपलब्ध। एक बार सेवा का अवसर जरूर प्रदान करें। Maruti interior and consultant, Ashirwad plaza, Dhekaha, Rewa.